नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि जैसे पृथ्वी पर हम सब मतलब जो ज़िंदगी जी रहे, तो हमारा शरीर का एक रूप है दोस्तों, जो हमें मतलब आईने पर हम देखते हैं तब हमें हमारा रूप दिखाई देता है। वैसे ही हमने बहुत बार बात की है कि आत्मा का खुद का ऐसा रूप नहीं होता, एक प्रकाश का गोला हम उसको कह सकते हैं। और उसका कैसे होता है, जैसे वो हमें मतलब दर्शाना चाहता है अपना रूप, वैसे वो हमें बहुत मतलब ज़्यादातर दिखाई देता है दोस्तों। लेकिन आज कुछ ऐसी हम केस देखने वाली है कि जो एक सच्ची कहानी है दोस्तों एक इंसान की, और उसने मतलब जब उस पर पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया गया तब उसने ये कहा कि आत्मलोक में मैं एक विशिष्ट अवतार में या फिर एक विशिष्ट रूप में मतलब रहने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि वो जो रूप है मेरा वो मुझे बहुत ही पसंद है। ये डॉक्टर माइकल न्यूटन जी के मतलब केस में से हमने कहानी ली है दोस्तों। तो जब माइकल न्यूटन जी ने उनको पूछा कि ये कौन सा आखिर रूप है जो मतलब रूप में तुम रहते हो, तब उसने ये कहा कि उस मतलब उसने सैकड़ों जन्म लिए थे और एक जीवन में दोस्तों वो मतलब कुछ इस तरीके से उसका मतलब रूप था कि जहाँ पर वो एक हट्टा कट्टा इंसान था और जहाँ पर वो एक मतलब कैप पहनता था जो गोल टोपी होती है वो, और उसके साथ साथ उसकी बड़ी लंबी मूछें थी। और वो ये कहता है कि वो जो मेरा जीवन था बहुत ही शांति भरा, बहुत ही सुख भरा था, बहुत ही अच्छा वो जीवन था। उस जीवन में मैंने मतलब बहुत कुछ सीखा और उसके साथ साथ उस जीवन में मैंने बहुत कुछ अच्छा काम भी किया और वो मतलब मुझे जीवन जो था वो एक बाकी सारी चीज़ों में मुझे बहुत ही अच्छे से लगा था। और उस जीवन में कहीं ना कहीं मैं बहुत ही ज़्यादा खुश था, मैं बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही अच्छे से मैं अपने जीवन में आगे बढ़ सका। तो मेरे सीख के लिए और मेरी शांति के लिए वो जो जीवन था बहुत ही ज़्यादा अहमियत भरा था। इसलिए मैं वैसे ही मतलब रूप में हमेशा मतलब यहाँ पर मेरे समूह के साथ रहने की कोशिश करता हूँ। उसने ये कहा है दोस्तों कि जैसे अगर उसके समूह में कोई नई आत्मा आई या फिर इसको कुछ दर्शाना हो तो ऐसे वक्त में वो किसी रूप मतलब अलग दिशा में दिखाने की कोशिश करता है, लेकिन बहुत बार वो उसी रूप में वहाँ पर रहना पसंद करता है। ये जो बात है दोस्तों हम सबको कहीं ना कहीं यही सिखाती है कि ऐसा कोई जीवन जहाँ पर आत्मा को बहुत कुछ सिखाई सीखने मिला हो, या फिर कुछ ऐसा जीवन जहाँ पर मतलब बहुत कुछ वो सीखी नहीं लेकिन एक शांति भरी उसके लिए वो जो जीवन था बहुत ही ज़्यादा अहमियत भरा था। तो ऐसे वक्त में ऐसी जो आत्मा होती है वो आत्मलोक में उस रूप में मतलब रहना पसंद कर सकती है। जैसे आज हम ज़िंदगी जी रहे हैं, हमारे भी सैकड़ों जन्म हुए होंगे और उसमें कोई एक जीवन जो हमें दिल से पसंद है, जहाँ पर हमारे करीबी लोगों के साथ हमने बहुत अच्छी ज़िंदगी जी थी, बहुत खुशियों भरे उसमें पल बिताए थे। ऐसे वक्त में बहुत ज़्यादा चांसेस है दोस्तों कि हम भी उसी रूप में वहाँ पर रहना पसंद करें। जैसे मेरी कोई एक करीबी आत्मा है, उसके साथ मैंने जो जीवन मतलब बहुत ही अच्छे से समझो जिया होगा किसी एक जीवन में, ऐसे वक्त में बहुत ज़्यादा चांसेस है कि उसके साथ हम वैसा ही वहाँ पर रूप में और उसी सिचुएशन में मतलब ढालने की उस वक्त कोशिश करें। जैसे उदाहरण के लिए समझो कोई एक इंसान है और उसकी अच्छी पत्नी है, दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और दोनों बहुत ही खुशी से उन्होंने कोई ज़िंदगी बिताई होगी। बाद में वो जीवन उनका ख़त्म हो गया, बाद में और भी उन्होंने जीवन लिए और अब वो आत्मलोक में समझो साथ रह रहे। तो ऐसे वक्त में अगर वो चाहे तो वैसा ही जैसे उस जीवन में उनका घर था वैसे घर की कल्पना करके वैसा घर में वो कहीं ना कहीं रह सकते हैं, वैसे वातावरण में वो रहने की कोशिश करते हैं।
उस तरीके से बात एक दूसरे से करने की मतलब वो कोशिश कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी होता है दोस्तों। मतलब क्या है कि जहाँ पर एक आत्मा को जो भी चीज़ें पसंद होंगी, जो उसके लिए अच्छी चीज़ लगती होगी, तो उस तरीके से आत्मलोक में अपनी वो ज़िंदगी बिता सकती है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें ये ज़रा भी नहीं समझना, जैसे बहुत लोग ऐसे सोचते हैं कि पहले मेरे दिन कितने अच्छे थे हमारे करीबी लोगों के साथ, आज शायद वो समझो हमारे साथ नहीं है तो मैं आज बहुत ही ज़्यादा दुखी हूँ। तो आप ऐसे ज़रा भी मत समझना दोस्तों। ये जो पल है वो कल शायद फिर से ज़िंदा हो सकते हैं हमारे आत्मा के लिए, और जो भी अच्छा है हमारे लिए वो कभी भी इस दुनिया से नष्ट नहीं होगा। हमारी आत्मा के साथ, हमारे करीबी लोगों के साथ उस दुनिया में हम बहुत ही प्यार से रह सकते हैं और उस दुनिया में हम दूस-, मतलब एक दूसरे को कभी भी कोई जुदा नहीं कर पाएगा दोस्तों। इसलिए आप अपने लोगों के लिए भी ज़रा भी चिंता मत करना, आपके जो अपने हैं हमेशा आपके साथ है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं, और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं, और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।